प्राव में किसी रीजिट वीडियो में एक चीज मेंचिन की थी आ ग्लोबल अपरेटर लोगल साइकोलोजी ग्रोफ पैटर्ण और इंडिविच्ट पीर आपने काते हैं कि आज पाकिस्तानी मुस्लिम और नौजवान आपको इन चीज़ को आने काता हैं चाहिए ग्लोबल अ साइकोलोजी ग्रोफ पैस पितना हैं इस चीज़ को स्टेफ पर स्टेफ प्रोसेस में कैसे स्टार्ट कैसे कर सकते हैं क्यूंकि है मुद्ध आपने स्टेफ कार दिखे करना हैं कहां ते पनी गाइडइंस लेनी है बहुत सारी अडिश और वाक्या जो में अपने लोकल मौल आपको और येल के स्टूरेंट्स की कॉमिनलिटी में सिर्फ और एज रह गई है येल का स्टूरेंट्स और आप में फर्क है कि आपकी उमरें यह जैसी है बस बाकी एक्षिन मेट्रिक्स उन्हाने बदल के रखती है इस वाक्त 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 इस वाक उनको कोई पर लगे होते हैं येल के स्टूड़न और आप में क्या फरक है मुझे तो बताएं तो सही वगी तो कह रहा हूं खाली ओलिम्पिक्स में नहीं अमरीका गोल्ड ले रहा ना सोसियालोजी में भी गोल्ड ले रहा है मुझे सिर्फ और से खुसा इस बात का है मौरालिटी में भी वो गोल्ड मेटल ले रहा है कुरान हमने रखा हुआ है आपकी एज के बच्चा गोल्ड मेडल ले रहा है मोरालिटी में एक्टिविस्टम में सुस्यालोड पॉलिटिकल साइंस में वो क्यों ग्लोबल हो गया है वो क्यों कोसवो की बात कर रहा है वो क्यों इस्टेमूर की बात कर रहा था उन्वरस्टी क और लोकल मायोपिक तेनो डेंस थिक डंबनेस की मशीन क्रियेट परपेचुल एनरजी आ रही हमें डंब करने की हारवड का स्टूरेंट येल का स्टूरेंट आईवी लीग के साइड रे स्टूरेंट और पाकिस्तान के टॉप स्टूरेंट अभी त्योड़ें अभी मैं जा मारी थी कि ये सवाल की है तुमने तो मैं मुरगा मिली गया था तो सही दर जबा करते हैं इजी इजी किल थी ना हो तो सबसे इजी किल थी पचास मिनट लेट क्यों आए हैं सर ये सवालत मारा एलेक्शन गी होए अभी तक ये ये येल का स्टूरेंट कभी भी नहीं देगा उसका क्यों क्योंकि उसको पता होगा ये मसले क्या है मिसाल आपको देता हूं ताकि आपके जेन खुल जाएं शहूर वाकी में आजाएं मैथेमेटिक्स इजाद क्यों हुई थी तर्याफ क्यों हुई थी इजाद क्यों हुई थी इजाद क्यों हुई थी इजाद क् सोचें, common sense का सवाल पूछा, नहीं, किस चीज की, किस चीज का हिसाब कताब, क्या मैं बिटाओ का, लाइबा इम्रान, कितनी आज़ाब की, You and your type of psychology gives me hope, never give up on yourself, okay, never, and people are gonna make sure you do, Mathematics ते जाद हुई थी, क्योंकि ऐसा मसला आगया था, इसको solve करना था, बस, समझे रहे हैं, biology क्यों जाद हुई थी, आज़िक, I love you man, एक मसला आगया था, तो इसको solve करना था, जान पर आ गई थी ना, किस चीज की, तो solve करने के लिए फिर, पहले हमने पागया, लिटरली हज्जाम पहले biology सरजन होते थे, पता ना आपको इस बाग का, बाल काटने वाला और जिसम काटने वाला एक ही बंदा होना जरूरी था, क्योंकि छूरी की practice है उसकी, मागर मसला था, किसने सोचा कि आई, तकलीफ हो रही है, कहीं तो हो रही है, कार्ट के निकाल दिया और गनी, और लोग ठीक भी हुड़ाते थे, थोड़ी देर के लिए, हो जाते थे ना, sciences जितनी भी हैं, वो problems का reaction है, याद रखिएगा, बचले, एक एक इनसान, एक trajectory से गुजरा है, problem देखें, science निकालनी पड़ गी उसको, कहीं mathematics आ रही है, कहीं पर physics आ रही है, कहीं पर बालजी आ रही है, chemistry आ रही है, बिल्कुल इसी जरी के से बिटा, problem से ही political science आती है, आप अपने problem के बज़एए, दुनिया के problem देखें के global हो जाएंगे, और आपको बड़ी questions निकालनी पड़ेंगी, और आप ना निकालना, आप शूरू करते हैं, problem सेट करना, science निकालने से ज़्यादा बड़ा, बड़ा मरतबा है, you state the bigger problem, और कुरान पाक यहां पर आके install होता है, कि साबसे बड़े problem बता रहे था है, ग्रूप psychology कुरान बता रहा है, political science कुरान बता रहा है, जहां बे देखो, मुस्लम, आल्ला ताला ने पता है का है, खोड़े सुनें, पढ़ेंगे तो आपको बचलेगा, इस lens से कुरान पाक को खुलें आप, यह एनक पहनें, और देखें, अल्ला ताला मसलों की शनाख कैसे करते हैं, इन्सानों के, कि अब अल्ला अजाब ने देने वाले है, अब आस्मान ने फटा करेंगे, अब अजाब आएगा, तो मुस्लमान की तलवार से आएगा, political science की basis है यह, आप, कहर आस्मान से आंधियों की तरह नहीं नहीं लोंगे जो बनी सराइल पे थे, आप तुम्हें मौमिन की तलवाने सिखाएंगी सारा काम, सोचें, कितनी political science की basis है, कि भई, पावर पकड़ो, मेरी अभी एक भाई साब से डिबेट हो रही थी, आले में, देखें दरा justification of lack of morality, justification of lack of morality, कि अल्हो ताला ने कुरान पाक में कहा है, कि अल्ला से डर जितनी इस्ततात है, उसी कुरान में उस भाई साब को आती है वायत, कि का ताक्ट बढ़ाओ अपनी, होनी पढ़ेंगे, अपने आपको डिमीन करने के लिए, अपने आपको छोटा और justify करने के लिए, अपनी फिल्म का हीरो बनने के, जिस फिल्म में इसको पिटाई हो रही है भाई दोए, जिस फिल्म में पिटाई हो रही है, उसी में हीरो बनने के लिए, फटकु लाहु मस्ततातुम, सोक से लिए, सोच दे लिए, अपने लिए ले की लिए, अपने अपने ले के आँगे। कि अपने होंसे डर जितुरी इसततात है। कि मतलब किया था, master up against them all that you can political science नहीं है जी physics तो नहीं है ना बाल जी तो नहीं है mathematics तो नहीं है और क्या है political science है अभी आपको बता आपकी age में आप politics में कैसे आ सकते हैं जो मैंने मलायका बच्चे से का भी पाकिस्तान के सारे students क्यों नहीं connected आप से ता fast नहीं connected हो रही क्यों क्योंकि आप खुद initiative नहीं ले रहे you are you are docile yourself and you are okay with that आप Pakistan level athlete बनने पे okay हैं आप हारने पे okay हैं Olympian जो भी जाता है वो हारने के लिए जाता वो हार जाता है मगर जीतने के लिए जाता है उसको उन standards का पता होता है कि दिन standards पे अगले बंदे जीतने है ये हैं आपका global aperture वो standards तो देखें simple मैंने तो आपको बड़ी निचली example दिये हारवर और जेल की हारवर और जेल मेरा standard नहीं है हुसैन और अली मेरा standard है अमर और खताब मेरा standard है आप क्या समझ रहे हैं अमर और खताब ने एक्सपेंशन की वार्ड क्यों की है एकिदामी जहाद इससे वड़ा कुछ जल्म है current morality की definition में current definition of global morality में तो अमर और खताब फेल है ना उस बिल्ला ये तो Islamic morality थी के भई बात सुनो तुम्हे कोई बाच्चा से नहीं उतार रहा आप बाच्चा ही रहना अपने अलाखे के मैं गो ruling of morality justice system जो है वो काइनात के मालक का होगा आपको governorship ही मिलेगी आप govern कर रहे हैं governance आपकी मैं गोगर system आपका नहीं ये है superior psychology जो आपके दूसरा लफ बोला है कि global standards, superior psychology when they meet together that is the center that you need to create योदी इस वक्ड़निया के सबसे powerful मखलूक है पता है आपको इस बाद का financially भी, politically भी, socially भी कैसे 12 किलों का बच्चा पैदा होता उनका कैसे सोचे ज़रा क्या, चोंचोती बच्चे की चुपाई भी उनने, मुझे नाक है इसराइल का concept यहूदी की demand में उसको power दे रहता वो पैदाशी Olympian बन जाता concept of Israel is empowering individual Jews जब आप बने ही global objective के लिए हैं तो फिर आप लड़ाई भी globally करते हैं पूरी दुनिया का हर जीव इसराइल का सिटेजन है पताना आपको इस बाद का, पासपोर्ट इच्छी होता है इंस्टेंटली global कर दिया कि मैं इंटरनेशन भी पढ़ता हूँगा तो काम इसराइल के लिए करूँगा लड़ाई भी इसराइल की में लड़ाई है इंस्टेंटली global हो गए आप हमें ये अवान बॉर्डर और इंडिया बॉर्डर से डिजात नहीं मिल रही अभी तक हमारे जहनों को हमने अपनी उकात ही बनाई हुए बटिंडा से काबूल तक इस इट इतनी चोटी कौम हम इसलिए नहीं कि माबाप बज़र कांसेप्स नो नो हमें जियोग्राफिकल प्लेसमेंट मी सबसे पहले चोटा कर दिया था आप कौन है मैं जी बटिंडा और काबूल के बीच की मखलूक हूँ इसराइली कौन है पूरी दुनिया पर निजाम लाने वाले मखलूक आप हमें कौन बटिंडा से काबूल के बीच हमसे तो बेटर वो लोकल हिंदू सा काल दिये जो अटलीस अखंड बारत तो कह देते एक्सपैंशन तो रखते वो भी दुनिया नहीं करते वो कहते हैं वही बई दुनिया काम ही नहीं हमारा हमारी गीता में लिखा ही अखंड बारत है हम क्या करें हमें क्या दो नमरी ठीकाई जाती है मस्जिदे में सिखा रही है वो ग्रेटर इसराइल के प्लान में है ग्रेटर इसराइल लक्षे पे है जी नहीं बनाया है हमने इराक भी शामिल है उसमें शाम भी शामिल है साथी अरब भी शामिल है ऐजिब्ट सेयनाएभी शामल है नहीं ऐसा नहीं है ग्रेटर Israill तौराहत में लिखा हुआ है तौराहत पांच किताबो में अध्मुसा की ग्रेटर Israill लिखा हुआ है पतातों वो किया है तनाक के अंदर बागी की 19 किताबों में लिखा हुआ है क्या है ग्रेटर इसराइल फ्रम जैनेसिस तो एक्जडिस एक ही लेजिसलेटर अर्द मुसा नीचे दे के आ रहे हमारे नभी ने भी लेजिसलेटर दिया था अल्ला तो अपनी सुन्त नहीं बजलते हैं ना कानून अर्द मुसा ने वो ही बताए था कि दुनिया के हर घर में अल्ला का नाम पुचाना है तुमने दियर इस ग्रेटर इसराइल और हमें हमारे नभी ने क्या का लियू जहीरा वालत दीनी कुली दुनिया के तमाम सिस्टम्स के ओपर गालिप करेगा अल्ला ताला इसलाम को कैसे फरिष्टे आएंगे नी नी हमारे थ्रू करवाना थालवाने और सुरह मुहम्मद ही में अल्ला ताला ने कह दिया तुमसे ना हुआ साइड पैट जाओ तुमें मैं रिपलेस करूँगा उन लोगों से तुमसे बहतर होंगे किस से बात हो रही है मुसल्मानों से ये है असली गलोबल साइकालोजी हमें पाकिस्तान ने नही रास हार अभी तक अल्ला साला ने आपको मैं फिर बता दूँ ये मैं बंगला देश में लक्टे दे रहा हुता ना या इंडिया में या अफ़गानिस्तान में ये वाली बात ना आपसे कर रहा हुता मेरे और आपके दादा ने कुरान की कस्मे उठाई है लिटरली मेरे और आपके दादा ने कि हम अल्ला के नाप पे मुल्क बिना रहे है और लोगों को बहला पुसला के ले भी आई दर और जितने भी लोग आएंवे ना वो हमारे दादाओं की कस्मों की उपर आएंवे जूटी थी सची थी वो तो मेरा और आपका काम है ना सो आप बनाएंगे वो ग्लोबल साइकालोजी इंडियन मुसलिम नहीं बना सकता बनानी चाहिए उसको स्पेशली इंडियन मुसलिम बनानी चाहिए पैंटिस क्रोड़ है आप कहते है असल में तो पचास ही होंगे हमारे वाला ही आल गिंता कोन है तो आपके पास जदा बड़ी एज थी बाराल पाकिस्तानियों को तो जिम्धारी जदा बड़ी सही कहता है इंडियन मुसल्मान सही कहता है हो कहता भी है और सही भी कहता है चुब भी नहीं है कहता भी है यह बड़े बड़े नारे मार के कहे हैं तुम लोग तो यार इसलाम के बड़े कलमल ठाके गए वे थे जी ला इला हाई लाला क्या किये तुमने तुमने हमसे ही बत्तर हो गई हो पैटा तो ठीक हो इसलाम के लेवल पर जो मैंने आपको समझाया है वो इंडियन पाकिस्तान के लेवल पर कह रहा है कि तुमने तो क्लेम किया था मॉरालिटी का तुमने तो अल्ला का नाम ले लिया था और ये नौाज शरी मैं आपसे पाकिस्तान की बात ही नहीं कर रहा हूँ, वो तो पैदाशी जिम्मधार है हम तो, हम तो बॉर्ण पाकिस्तानी जाना, मैं आपसे इसलाम की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान में तो मैं उठके कह सकता हूँ, अबू से कि अबू जी मैंने थोड़ी कहा था, पाकिस् यह तो मैंने मान लिया, मैं कह सकता हूँ अपने बाप से यह नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि मुसल्मान को पता होता है कि मैं बाप की वरे से मुसल्मान नहीं हूँ, मैं अल्ला के कुन की वरे से मुसल्मान पैदा हूँ, समझ रहे हैं, हर इंसान मुसल्मान ही पैदा होता है, य कि ग्लोबल अपर्चर से कम बाद नी करूँगा मैं, लियू धिरा हुआ अला दीनी कुली पाकिस्तानियों के लिए नहीं हर मुसल्मान के लिए, that's the problem that you and I are going to solve, especially you and I are going to solve, अर्की टाइप ऑफ मामी, अमी का जो लव्ज है ना, अमी का, सबसे मजलूम लव्ज पाकिस्तान ने पता कौन सा है, फलस्तिनी से भी ज़्यादा मजलूम, अमी, हर वक्त अपने दुख किंटी रहती है, पाकिस्तान की माँ, ये बदलना है अपने, कि ये कौन सा वर्चू है भी, मजलूम होना कोई वर्चू ने इसलाम में, ये कोई सवाब है, कि आपके इतने ज़्यादा जल्म होते हैं, सास भी, पुप भी, शोवर भी, अबू भी, चाचा भी, ताया भी, सब किसम आपको मारने के लिए पैदा हुएं, तो आप जंते होगी नहीं, एनमें फिर भ अम्मी होनी चाहिए, आप किसी, अगर आपने भी वोई अम्मी बनना है, तो बस फिर हो गया काम हमारा, क्योंकि बच्चे तो हमसे भी बत्तर परदा होंगे, ओके, जी.